नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है मेरे चैनल घरेलू नुस्खे टीवी में। दोस्तों बहुत कम चीज़ें होती हैं जो कि वजन घटाने और pet की charbi को ख़त्म करने के लिए वाकई में असर दिखाती हैं। चर्बी को ख़त्म करने के लिए नींबू, दालचीनी, जीरा और अदरक जैसी कई चीज़ों के बारे में आपने पहले भी बहुत बार सुना होगा, लेकिन हर व्यक्ति के शरीर पर इनका असर पूरी तरह से होना ये संभव नहीं है। केवल कुछ खास नुस्खे और चुनिंदा सुपर फूड ही होते हैं जो कि तेज़ी से वजन कम करने और चर्बी घटाने के लिए सबसे ज़्यादा असरदार होते हैं। उनमें से एक है चिया सीड्स, यानी कि सब्जा बीज। चिया सीड्स का इस्तेमाल अगर सही समय पर और सही तरीके से किया जाता है तो ये शरीर में जमी चर्बी को इतनी तेज़ी से ख़त्म करता है जितना कि बाज़ार में मिलने वाले महंगे से महंगे फैट कटर प्रोडक्ट्स भी नहीं कर पाते। इसके अंदर कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो इससे वजन घटाने के लिए सबसे ज़्यादा असरदार बनाते हैं। प्रोटीन, फाइबर, मैग्नीशियम और फास्फोरस इसमें पाए जाने वाले कुछ मुख्य तत्व हैं जिनसे शरीर में जमी हुई ज़िद्दी से ज़िद्दी चर्बी भी तेज़ी से पिघलना शुरू हो जाती है। चिया सीड्स की डिमांड बढ़ने के कारण ये आजकल किसी भी सुपर बाज़ार में या फिर ऑनलाइन बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो आइए जानते हैं इसके इस्तेमाल को कैसे करें। सबसे पहले एक गिलास पानी में एक बड़ा चम्मच चिया सीड्स डालकर इसे आधे घंटे गलने के लिए छोड़ दें। पानी में जाने के कुछ ही देर में ये फूलने लगता है और आधे घंटे बाद ये पूरी तरह फूल जाता है। उसके बाद इसमें पानी के साथ या दही, लस्सी और दूध के साथ में मिला के इसका सुबह नाश्ते के बाद या शाम को खाने के बाद इसका सेवन करें। पेट के अंदर जाते ही ये अपना असर दिखाना शुरू कर देता है और चूंकि ये अपना काम बहुत तेज़ी से करता है, इसके लिए इसलिए इसके इस्तेमाल के कुछ ही दिनों में आपको अपने शरीर के वजन और चर्बी में फ़र्क दिखने लग जाएगा। हर व्यक्ति जिन्हें शरीर में ताकत की कमी महसूस होती है या जिन लोगों के शरीर में हार्मोन की कमी है, उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए। ना केवल हमें वजन घटाने में मदद करता है, बल्कि ये बालों को मजबूत बनाने के साथ साथ चेहरे की रंगत को भी निखारता है। इसके इतने फ़ायदे हैं कि कैंसर और डायबिटीज़ में जैसी बीमारियों में भी इसका सेवन करने की सलाह दी जाती है। अगर आप इन अद्भुत चीज़ों से जुड़े सभी तरह के सभी तरह के फ़ायदे पाना चाहते हैं तो एक बार इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। इसे आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं और इसका सेवन शुरू कर सकते हैं। दोस्तों हम आगे भी और भी इसी तरह के घरेलू नुस्खे आपके लिए हम लाते रहेंगे, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, जिनसे और लोगों को भी इन घरेलू नुस्खों से अपनी बीमारियों का इलाज करने में आसानी हो सके और उन्हें फ़ायदा पहुँच सके। धन्यवाद।